हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha Halt 247 में। जैसा कि आप जान रहे हैं, हम JSSC cgl को टारगेट कर रहे हैं और JSSC cgl के पेपर 2 में अगर आपने खोरठा सब्जेक्ट को लेकर अपनी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हम यहाँ पर खोरठा की पूरी तैयारी यानी कि 100% सिलेबस को हम यहाँ पर कवर करेंगे। 2 दिनों से वीडियोस नहीं आ रहे थे खोरठा के, तो आपको इसमें टेंशन नहीं लेना है। आपके लिए जितना भी खोरठा का जो भी टॉपिक हो गए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाइए, उनको देखिए, अच्छे से उनके एमसीक्यू लगाइए। मैं भी सारे एमसीक्यूज करवाऊंगा, लेकिन खोरठा का सिलेबस चूंकि JSSC के द्वारा अभी बड़ा कर दिया गया है, लेकिन आप परेशान ना हो, शायद खोरठा का सिलेबस कम होगा, ऐसा अनुमान है। अधिकांशतः चांसेस है कि ये खोरठा का सिलेबस को थोड़ा कम किया जाएगा। तो अभी जो है उसको लेकर हम पढ़ रहे हैं। अभी जो सिलेबस बड़ा है तो इस हिसाब से हम एक ही वीडियो में 2, 3, 4 ऐसे करके पार्ट को कवर करेंगे। जैसे कि इसमें हम खोरठा निबंध स्टार्ट कर रहे हैं और इसका पार्ट 1 में हम इसके 3 निबंध को लेकर चल रहे हैं। सब टाई चलो है, बखेड़ा में बखेड़ा, लिंग बखेड़ा और बैजका बगरा बगरा काम कम। तो ये 3 निबंध को जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड है उनको एक ही वीडियो में कवर करेंगे। ऐसे करके 4 पार्ट में ये पूरा खोरठा निबंध खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो पद्य साहित्य है उसे भी एक एक, दो दो, तीन तीन पार्ट में हम उसे पूरा कवर करेंगे। और जो नाटक है उसमें अजगर नाटक किया हुआ है, अभी डाह, चाबी खाटी और जो है उसको कवर करके हम पूरा JSSC cgl की जितना भी सिलेबस है उसको तो कवर करेंगे ही। आप परेशान बिल्कुल ना हो। आपको क्या करना है, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल वाला नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा ताकि वीडियोज के सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। अभी यहाँ पर हमारे चैनल पर केवल खोरठा ही नहीं, सारे सब्जेक्ट्स के क्वालिटी कंटेंट आपको दिए जाएंगे। हम आपके साथ पूरे पुरजोर तरीके से लगे हुए हैं। 70 दिनों का महाअभियान भी चल रहा है JSSC cgl को क्रैक करने के लिए। चाहे आप किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप उस शेड्यूल को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए हम आज खोरठा निबंध को स्टार्ट कर रहे हैं। अब खोरठा निबंध का जो लेखक हैं bn ohdar जी, तो उनके बारे में जो परिचय है उसका एक सेपरेट वीडियो हम ला करके आपको बताएंगे। आज केवल खोरठा निबंध जो है इसका पार्ट 1, इसके तीनों निबंध को हम लोग देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं सब टाय चले है से। खोरठा निबंध का सबसे पहला निबंध सब टाय चला है है, जिन इस निबंध को bn ohdar जी ने लिखा है, आप जानते हो उन्हें, बखूबी जानते हैं। तो उनके द्वारा यह निबंध संग्रह जो है वह लिखा गया है। इसको पूरा कवर करेंगे हम आज, कल और परसों, 3 दिनों में इसे कवर कर देंगे। आप टेंशन बिल्कुल ना लें। चलिए सब टाय चला है स्टार्ट करते हैं। सब टाय चला है का मतलब क्या होता है कि सब कुछ चलता है, सब कुछ आप जो सोच ले सब चलता है। जी हाँ, सब टाय चला है मतलब जी हाँ सब चलता है। हम चला हो, ओहो चला है और तोहू चला है। हम चलते हैं, वो भी चलता है और आप भी चलते हैं। हाँ, इतना फर्क है कि कोई कम चला है, कोई बेसी चला है। हाँ, ये इस ये जरूर अंतर है कि कोई कम चलता है, कोई ज़्यादा चलता है, कोई करे करे चला है और कोई रदबदाई के चला है, कोई कोई धीरे धीरे चलता है तो कोई बहुत तेज तेज चलता है, मकिन चला है जरूर, लेकिन चलता जरूर है। कर करे करे का मतलब धीरे धीरे, रदबदाई का मतलब कि तेज तेज, बहुत तेज, ठीक है। उसके बाद यदि कोई ना चले तो ओकर चलते ही कैसे, अगर कोई नहीं चलेगा तो उसका चलेगा कैसे। पर बात हियाँ दिगर है कि ककरो बैठले बैठल चला है और ककरो आपन जांगर ढ-, ढ-, ढलियूं कोनो रकम चल भर चल भर है। कहता है कि हाँ, यहाँ पर यह बात है कि किसी का बैठे बैठे चलता है तो कोई अपना द-, क्या करता है, पूरा जी जान लगा के उसका किसी तरह से चलता है, ठीक है। मतलब कोई बैठे बैठे खा रहा है, बहुत अच्छे से कमा रहा है, लेकिन कोई जो मजदूर है जो पहाड़ से लकड़ी लेकर आके आता है, गरीब लोगों का दिन रात एड़ी चोटी का परिश्रम करता है, लेकिन उसका किसी तरह से चल रहा है। केहू केकरो चलाए नहीं दे है, सबके आपन आपन और आपन तरीका से चला है, कोई किसी का चला नहीं देता है, सब अपने अपने और अपने तरीका से चलता है। देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा इंटरप्ट करने का मैं आपसे माफ़ी मांगूंगा, क्योंकि यहाँ पर जो मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ आप यहाँ बहुत अच्छे तरीके से सुनिए। टेलीग्राम चैनल, हमारे चैनल के, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया जाएगा, आप टेलीग्राम पर जुड़ जाएं और सारे बुक्स के पीडीएफ भी वहाँ पर डाल दिए जाएंगे। आप यहाँ पर समझिए और उसको एक बार देख लीजिएगा, बस इतना करना है, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इसके एमसीक्यू जब लगाएंगे तो आप देखेंगे कि सारे एमसीक्यू हमसे हो रहे हैं और प्लेलिस्ट में सारा वीडियो अपडेट कर दिया जाएगा। अब देखिए, चलिए आगे। केऊ ककरो, ये तो हो गया। सजीव चला है, निर्जीव चला है, मने सब टाई चले है। सजीव चलता है, निर्जीव चलता है, मतलब कि सब चलता है। तो ही ने पूछबे कि सजीव तो चलबे करे है, निर्जीव की करम चले है भला। कहता है तुम, आप लोग पूछेंगे कि सजीव तो चलता है, ठीक है, लेकिन निर्जीव कैसे चलता है भला। पर जनाब निर्जीव चला है और सौ फीसदी चला है, लेकिन जनाब थोड़ा गौर कीजिएगा, निर्जीव भी चलता है और सौ फीसदी चलता है। जखन हड़ताली या प्रदर्शन करवैया गुलिन, प्रदर्शन करवैया गुलिन कोनो रकम काबू में ना आवत तखन देखबे लाठी की रकम चला है। कहता है कि जब हड़ताली, हड़ताल करने वाला जो स्ट्राइक करते हैं या जो प्रदर्शन करते हैं, आप तो देख ही रहे हैं, झारखंड, बिहार, एनटीपीसी, रेलवे, सब कुछ देख रहे होंगे, ठीक है। तो जब ये किसी तरह से काबू में, कंट्रोल में नहीं आता है तो आप देखे होंगे लाठी भी चलता है, या तो देख रहे हैं। और प्रदर्शन करवैया गुलिन, प्र-, गुलिन का मतलब एक ग्रुप होता है, एक लोग बहुत सारे कुछ ग्रुप में, समूह में, तो गुलिन आप कह सकते हैं, ठीक है। तो, अ, प्रदर्शन करवैया गुलिन बाठे ले ईटा और पखन की रकम चले है। कहता है और प्रदर्शन करवैया की तरफ से ईटा और पत्थर, ये पखन का मतलब ये पत्थर, पखन, पत्थर, क्या रकम किस तरह से चलता है। तो इधर से लाठी चल रहा है, उधर से ईटा पत्थर चल रहा है, सजीव निर्जीव है, चलता है ना। लाए हिया एगो बखेड़ा चलिए गेलकनी।
हिंदी बैच के गेले कहबे लाठी चलती है तो हिन पूछबे चलता क्यों नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक बखेड़ा हो ही गया। जैसे कि हिंदी में कहा गया है, जैसे कि लाठी चलती है, अब आप पूछिएगा कि लाठी चलती है लेकिन चलता क्यों नहीं है। माइन लेली क्रिया, क्रिया के रूप कर्ता के लिंग के अनुजाय हवा है, मकिनी लाठी के कौन लिंग भेलक। कहता है मान लिया कि क्रिया का रूप जो होता है कर्ता, उसका लिंग होता है, लिंग है, लेकिन ये लाठी का कौन लिंग है कौन बताया। तो हिन कहबे कि लाठी तो स्त्रीलिंग है के, ऐसन व्याकरणे कहल गल है। आप लोग कहेंगे लाठी स्त्रीलिंग होती है इसीलिए वो चलती है, ऐसा व्याकरण में कहा गया है। पर हम पूछा हूँ आखिर व्याकरण बनवैया बनवैया गुलिन लाठी के लिंग निर्धारण की देख के करला। कहता है कि जो व्याकरण जिन्होंने बनवाया है, बनाया है, व्याकरण जिन्होंने लिखा है, वो लोग लाठी का निर्धारण, लिंग निर्धारण किस बात क्या देख के किया कि लाठी के चौवा छुआ पुता होवे पारे, क्या लाठी सजीव है, क्या उसका बाल बच्चा हो सकता है। हाँ, ये बात सही है, ध्वनि ध्वन्यात्मकता के आधारे व्याकरण लिखवैया गुलिन कुछ निर्जीव गुला के, ठीक है, निर्जीव गुला के पुल्लिंग आर कुछ के स्त्रीलिंग मान के चलाई देला। हाँ, यह कह सकते हैं कि ध्वनि के आधार पर, बोलचाल के आधार पर, उसके उच्चारण के आधार पर व्याकरण लिखने वाले लोग जो है कुछ निर्जीव चीज़ों के पुल्लिंग और कुछ को स्त्रीलिंग मान के चला दिया और तब से ये चल रहा है। मानुषिक समाजे नियम चले है, कानून चले है, कीले कीले की समाज की, देश की, दुनियाई के चलावे ले नियम कानून चलावे के आया दरकार भई जाए है। कहता है मनुष्य का समाज में नियम चलता है, कानून चलता है, और ये इसलिए कि समाज को, देश को, दुनिया को चलाने के लिए नियम कानून का दरकार, जरूरत बहुत ही ज़्यादा पड़ जाता है। ऐसे तो दुनिया का मैंने पृथ्वी अपनी अपन ही चले है, ऐसे तो दुनिया का मतलब पृथ्वी अपने ही चलता है, उसको कोई चलाता नहीं है, कोई नियम कानून नहीं है। भले ही पृथ्वी चले के बात कहला पर गैलीलियो की फांसी चढ़े पर लई, भले ही पृथ्वी चलता है, पृथ्वी घूम रहा है, यह गैलीलियो के द्वारा कहा गया था, तो भले ही उसको फांसी चढ़ा दिया गया था, मकिन गैलीलियो की फांसी दे देला से पृथ्वी चलेकटा बंद भई गेलै की, लेकिन गैलीलियो के फांसी दे देने से क्या पृथ्वी का चलना बंद हो गया? ना, एकदम ना, नहीं, एकदम नहीं। दुनियाई दुनियाई चलायमान है, चलबे कर तक। दुनिया जो है यह चलायमान है, चल मतलब चलते रहेगा जब तक चांद और सूरज रह तक, जब तक चांद और सूरज रहेगा तब तक दुनिया चलते रहेगा। हमर और तोहर कहले की हतई, हमारे तुम्हारे कहने से क्या होगा। चलनायटा तो जिंदगी हके नहीं, चलना ही तो जिंदगी है। चले अकेले चले चले के बात चलल है तब मुहा मुँह तब त देखा मुँह चले है, जीह चले है, ककरो ककरो कैची रकम जीह चले है, आँख चले है, नजर चले है, इशारो चले है। कहता है चलने चलाने का बात अगर हो रहा है तो देखिए मुंह चलता है, जीभ भी चलता है, किसी किसी का तो कैंची की तरह फर्राटेदार चलता है, आंख चलता है, नजर चलता है और इशारा भी चलता है।
हाथ चलता है, लात चलता है और किसी किसी का तो बात भी चलता है। जहाँ तक कि बात है तो ककरो कोई बात चल चला है, ककरो कोई बात। कहता है जहाँ तक बात चलने का बात है तो किसी का कोई बात चलता है तो किसी का कोई बात। तो की नहीं चले, तुम आप क्या नहीं चलते हो? हाथ गोड़ चले चलावे से संबंधित है सही से वो तो चलबे कर तक। हाथ गोड़ चले चलावे से संबंधित है, हाथ गोड़ तो चलने चलाने से है तो वो तो चलेगा। मखिन देखा तो हाथ चलता है, पैर चलता है, वो तो चलने वाला है तो चलेगा। मकिन देखा तो ये पेट के एहो चले है, लेकिन क्या पेट चलने वाला है? यह भी चलता है। आर यदि सच पूता तो एहे एगो पेट के चलावे खातिर गोटे दुनिया एक कारोबार चला है। और अगर सच पूछा जाए तो इस अकेले पेट को चलाने के लिए पूरा दुनिया का कारोबार चल रहा है। ये बात दिगर है कि भर पेट ना सही आधो पेट चले है। हाँ, ये बात अलग है कि भर पेट, अगर भर पेट ना सही आधा पेट भी चलता है। हमारे देशों तो खालियो पेट चला है, मेरे देश में तो खाली पेट भी चलता है। बिचकुन यदि ई कहा कि हमर देश से एहे खाली पेट चलवैया गुलैन के संख्याटा बेसी है, तैयो हमर देश चल रहल है और धड़धड़ैले चल रहल है। हाँ, लेकिन यह यह कहा जाए, यदि यह कहा जाए कि हमारे देश में खाली पेट चलाने वाला का चलाने वाला लोग का संख्या थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन फिर भी हमारा देश धड़धड़ाते हुए बहुत तेज़ी से, तेज़ी रफ्तार से चल रहा है। जब जब चले चलावे की बात चलल है तो झूठ सच के बोले भाई, झूठ सच रैदबैद ले चलल है। जब चलने चलाने का बात चल रहा है तो झूठ सच क्या बोले भाई, झूठ सच भी बहुत तेज चल रहा है। यदि प्रतिशत में नापे खोजा है तो शत प्रतिशत झूठे चला है। यदि अगर प्रतिशत में नापे, अगर परसेंट में नापा जाए तो सौ परसेंट झूठ चलता है। सचो चला है मकिन वह रे वह रे वह रे कम काम चले है, चले भर चला है। सच भी चलता है लेकिन लेकिन वह काम भर चलता है थोड़ा बड़ा। तो हिन तो जानबे करा है झूठ के ऑफिसो चला है। तुम तो आप लोग तो जानते हैं झूठ का ऑफिस भी चलता है, वकील है, कोर्ट है, से हो लुका चोरी ना है, आँख दिखाई चला है। कहता है कोई लुका लुका छिपी या चोरी छुपे नहीं चलता है, आंख दिखा के आपसे आंख में आंख मिला करके चल रहा है। वकील का कोर्ट में क्या होता है, झूठी तो चल रहा है। ओकरे से कते कते झूठ के सरदार गुलिन के रोजी रोटी चला है, और उसी से तो कितना झूठ का सरदार जो लोग जो है उसका रोजी रोटी चलता है। हुआ हकीम हुआ हकीम हुक्काम के हुकुम चला है, वहाँ पर जो मालिक है, हकीम है, उसका हुक्म चलता है। हुए मुकदमा चला है, आ गया कोर्ट अदालत का बात। घूस चला है, घूस दिए वाला चला है, घूस लिए वाला चला है और घूस दिए दियावे वाला चला है। देखिए वहाँ पर जो है मुकदमा चलता है, घूस चलता है, घूस देने वाला चलता है, घूस लेने वाला चलता है, घूस दिलवाने वाला चलता है। और तो हिन तो जानबे करब है, जानबे करा है आज काल एक यही खने के चलती चला है। और आप लोग तो जानते हैं आजकल यही लोगों का चलती चल रहा है। जखिन जखिन के चलती चला है ओखिन ठाट से अपन घर बार चलावत। जिन जिन लोगों का चलती चल रहा है इसे वो लोग अपने ठाट बाट से अपना घर चला रहा है।
आजकल एगो चीज बड़ी जोर चल गए है, वो है चोरी के चले। कहता है आजकल एक चीज़ है जो बहुत तेज पकड़ लिया है चलने में, वह है चोरी चलना। चोरी तो अंते पंते हवा है, मकिन एगो ठाव ओहो चला है और ऊ ठाव ऊ ठाव है जहाँ परीक्षा चला है। कहता है चोरी तो इधर उधर चलता ही है, ठीक है, यहाँ वहाँ कभी कभी चलता ही है, लेकिन एक जगह है जहाँ पर वो चलता है, ठीक है, वह कौन सा जगह है? परीक्षा जहाँ चलता है वह। मैंने यदि परीक्षा चला है चोरी चलबे कर है, मतलब ये कि अगर जहाँ परीक्षा चलेगा वहाँ चोरी तो चलेगा। यदि चोरी ना चले परीक्षा ना चल तक। कहता है यदि चोरी नहीं चलेगा तो परीक्षा ही नहीं चलेगा। मकिन ना चले तो सवाल ही नखे, लेकिन नहीं चलने का तो कोई सवाल नहीं है। हम तो पहले ही कहल हो कि सब टाई चले है। अरे मैंने तो पहले ही कहा कि सब चलता है, सही ले चोरियों चलता और परीक्षाओं चलता, इसीलिए तो बोल रहा हूँ कि चोरी भी चलेगा परीक्षा भी चलेगा। आर आर झतक आज तक ककरो अतना चलती नहीं चलल है कि चोरी चले को रोक दे। आज तक किसी का इतना कुबत नहीं, मजाल नहीं, चलती नहीं कि चोरी चलने को रोक दे। कटियो कटियो चलतक मकिन चलतक जरूर, थोड़ा थोड़ा भी चलेगा लेकिन चलेगा जरूर। बाहर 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 ना चले ना सही, मकिन भीतर भीतर चले में लुकाई छिपाई के चलावे में के रोके पर तक। अरे बाहर बाहर नहीं चलेगा लेकिन भीतर भीतर चोरी छिपे चलाने को कौन रोक पाएगा। मान ले ली पूरी पूरी किताब खोल के नहीं चले, मकन पुर्जी के खोल के कोई रोके पर तक भला। माना कि पूरा पूरा किताब खोल के नहीं चल रहा है, लेकिन पुर्जी चुट्टा इस सब से रोक सकेगा कोई इसे चलने से। अच्छा तो भाई चलते चलते एगो बात चलावे खोजे हो, यदि अपने अपन घर परिवार, अपन समाज, अपन राज्य, अपन देश और दुनिया के चलावे के चलावे हो और बेसी से चलावे को, खूब चलावे को, आगू आगू चलावे को, तो एकर लागिन ई जरूरी है कि एगो ऐसन स्वस्थ परंपरा चलावा जे बहुत बहुत बछर तक चल जाए। तो कहते हैं ओहदार जी कि अच्छा भाई चलते चलते जो है एक बात चलना चलाने का खोज रहे हैं, सोच रहे हैं कि यदि आप अपने घर परिवार, अपना समाज, अपना राज्य, अपना देश और दुनिया को चलाना चाहते हैं और बहुत अच्छे तरीके से चलाना चाहते हैं, खूब खूब चलाना चाहते हैं, आगे आगे चलाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप ज़रूरी है कि एक ऐसा स्वस्थ परंपरा चलाइए जो वर्षों वर्षों तक चल जाए। तो ये ओहदार साहब का पहला निबंध है, सब टाइप चला है। चलिए हम लोग अब अगला निबंध देखेंगे, बखेड़ा में बखेड़ा, लिंग बखेड़ा। इसका मतलब, बखेड़ा का मतलब क्या है? बखेड़ा का मतलब विवाद, विवादों में विवाद, और कौन सा? लिंग आधारित विवाद, स्त्रीलिंग पुल्लिंग, ठीक है, फीमेल मेल फीमेल, तो लिंग आधारित विवाद पर यह निबंध है। चलिए देखते हैं। ये दुनियाई बखेड़ा के भंडार है। ये दुनिया जो है वह बखेड़ा का भंडार है, मतलब विवादों का भंडार है।
कौन कौन बखेड़ा जे चर्चा करल जाए और का, का के छोड़ देल जाए, ई फैसला करनाइटा फ-, फरदवेक काम। कहता है किस बखेड़ा का चर्चा किया जाए और किसे छोड़ दिया जाए, यह फैसला करना एक बहुत ही झंझट वाला काम है। मैंने एक रोजी रोटी के बखेड़ा, कम और बेसिक बखेड़ा, ऊंच नीच के बखेड़ा, जात पाइते के बखेड़ा, छोट बोड़ के बखेड़ा, गोर कार के बखेड़ा, गरीब आर्मी के अमीर के बखेड़ा, जनी मर्द के बखेड़ा, देश प्रदेश के बखेड़ा और नहीं जाने कते कते किस्म के बखेड़ा है। देखिए यह फैसला करना, जैसे कि रोजी रोटी का बखेड़ा, छोटा बड़ा का बखेड़ा, कम मतलब अधिक और कम का बखेड़ा, जात पात का बखे विवाद, छोटा बड़ा का विवाद, काले गोरे का विवाद, अमीर गरीब का विवाद, स्त्री पुरुष का विवाद, देश प्रदेश का विवाद और नहीं जाने ना जाने कितने किस्म अलग अलग तरह के विवाद। एगो समाज विज्ञानी, एगो समाज विज्ञानी तो यहाँ तक कहल हत कि society is crossed by conflict, मैंने एक समाज बखेड़ा प्रतिफल होके। एक तो समाज विज्ञानी जो है, एक समाजविद विद जो है, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि जो सोसाइटी है, जो सोसाइटी जो समाज है, वह विवादों का ही प्रतिफल होता है। हाँ, ये बखेड़ा गिलाएं कुछ तो व्यक्तिगत, कुछ घरेलू, कुछ क्षेत्रीय, कुछ राष्ट्रीय, कुछ अंतर्राष्ट्रीय और कोनो कोनो बखेड़ा तो गोटे दुनिया की एक लागिन है। हाँ, ये बखेड़ा कुछ व्यक्तिगत, ये विवाद जो होता है वह कुछ व्यक्तिगत रूप से होता है, कुछ घरेलू होता है, कुछ क्षेत्रीय होता है, कुछ राष्ट्रीय, कुछ अंतर्राष्ट्रीय और कोई कोई बखे-, विवाद जो होता है वह पूरे दुनिया का विवाद है। मकिन आज हमर आगू एगो नावा किस्म के बिखाड़ बखेड़ा डंडाइल है, मगर आज जो है हमारे सामने, हमारे आगे एक नया तरह का बखेड़ा विवाद खड़ा हुआ है। ऐसे तो ये बखेड़ा कोनो नावा नहीं लगे, मकिन हमर ध्यान आज तक ऊ बाटे गेले नहीं रहे, ऊ है लिंग बखेड़ा। देखिए आज जो एक विवाद इसके बारे में मैंने बताया, ऐसे तो यह जो विवाद है कोई नया विवाद नहीं है, लेकिन आज हमारा जो है ध्यान उस तरफ कभी गया नहीं था। वह विवाद है लिंग बखेड़ा, यानी कि लिंग आधारित विवाद। बात ऐसन भेलक, देखिए आप ध्यान से इसको, अ, लाइंस को देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर मैं पढ़ते जा रहा हूँ, आप लाइंस को देखिए, आराम से सुनिए, समझिए और याद कीजिए। याद नहीं करना है, केवल सुनना है, याद हो जाएगा। और एक बार बुक्स जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड करके पढ़ लीजिए, ठीक है, हो जाएगा। बात ऐसन भेलक, आज एगो दोस्त संगे, दोस्त संगे बहस भई गेलक। बात ऐसा है कि आज एक दोस्त के साथ एक बहस हो गया, वो कोनो अप्राणीवाचक शब्द के गलत लिंग प्रयोग कर रहलक। मतलब वह जो है किसी अप्राणीवाचक यानी कि निर्जीव जो है उस शब्द का गलत लिंग का प्रयोग कर दिया, कर, कर रहा था। हाँ हाँ, याद भई गेलक, ऊ कहलक हवा बहता है। अरे हाँ हाँ, याद आ गया, वो कह रहा था कि हवा बहता है। हम ओकरा क-, अ, गलत साबित करके ना बिचकुन, अ, ध्यान दियावे के, अ, ख्याल से कहलिए, कटी लिंग के ध्यान करल कर।
अ, हवा स्त्रीलिंग है कि हाँ, हाँ, याद आया, हवा जो है उसने कहा था हवा बहता है, हम उसको गलत साबित करना नहीं चाहते थे, लेकिन, अ, उसका ध्यान जो है उसका, अ, दि-, ध्यान दिलाना चाहते थे। यह कहा कि थोड़ा ख्याल से कहो, थोड़ा मतलब लिंग को ध्यान में रख के कहो, हवा जो है बहता नहीं बहती है, हवा स्त्रीलिंग है। बस कार है। इतना सुनते हुए फायर भई गेलक आर कहे लागल तोय एते ओदी खोदी मीन खे, मीन मेख निकाला है, बताओ तो लिंग के माने की हवे है। वो जो है इतना सुनते ही वह पूरा फायर हो गया, गुस्सा हो गया। बोलता है तुम इतना जो बाल का खाल निकाल रहे हो तो बताओ कि लिंग का मतलब क्या होता है। फिर वो दंदनैले कहे लागलक हिंदी शब्द सागर के अनुसार चिन्ह या निशान, गुप्तेंद्रिय, व्याकरण के अनुसार, व्याकरण के अनुसार वह तत्व। देखिए उसने वह दंदनाते हुए तेजी से बोलने लगा कि हिंदी शब्द सागर के अनुसार लिंग क्या होता है, चिन्ह या निशान, गुप्तेंद्रिय, व्याकरण के अनुसार वह तत्व जिससे पुरुष और स्त्री का भेद पता लगता है, जिससे किसी वस्तु का अनुमान हो, सांख्य के अनुसार एक मूल प्रकृति, मीमांसा के अनुसार छह लक्षण जकर अनुसार लिंग के निर्णय कहल जाए है, और मीमांसा के अनुसार ऐसे छह लक्षण जिसके अनुसार लिंग का निर्णय किया जाता है। वो सब ई तरी है उपक्रम, उपसंहार, अभ्यास, अपूर्वता, अर्थवता और उपयति। ये जो मीमांसा के अनुसार ऐसे छह लक्षण हैं जिसके अनुसार लिंग का निर्णय किया जाता है, वह सब इस प्रकार से हैं कि उपक्रम, उपसंहार, अभ्यास, अपूर्वता, अर्थ, अथर, अर्थ कैसा है उसका, ठीक है, अभ्यास कैसा है, अपूर्वता कैसा है, उपसंहार कैसा है और उसकी उपयति कैसी है, यही ना। फिर वो आँख, अ, इडरा के कहलक ई हवा के, अ, की लिंग चिन्ह है। फिर वो आँख थोड़ा सा इधर करके बोलता है कि बताओ ये हवा का लिंग क्या है, एकर में कौन ऐसा तत्व है जेकरा देख के तो कह दिले कि हवा स्त्रीलिंग है के। तो कहता है इसमें ऐसा कौन सा तत्व है जिसको देखकर तुमने कह दिया कि यह हवा जो है स्त्रीलिंग है। हवे पारे तोरा एकर में कोनो दिखाई पड़ल होतो, मकिन एकर पर्यायवाची नाम, नाम गुलिन पवन, मरुत, वायु, समीर के व्याकरण गुलिन पुल्लिंग कैसे कही दिला। हो सकता है कि तुम, तुमको कुछ दिखाई पड़ गया हो कि यह हवा जो है इस यह स्त्रीलिंग कैसे है, तो हो सकता है तुम्हें कुछ दिखाई पड़ा हो, लेकिन हवा का ही जो पर्यायवाची नाम, नेम है, जो पर्यायवाची नाम, नाम है, जैसे कि पवन, मरुत, वायु, समीर, ये सारे के सारे, अ, व्याकरण के अनुसार पुल्लिंग है। तो बताओ हवा कैसे, अ, स्त्रीलिंग हुआ? कि काकरो नाम बदलल से ओकर प्रकृति बदल जाए है। मान लो कि तुम्हारा नाम विष्णु, कोई लड़के का नाम है, ठीक है, मान लिया तुम्हारा नाम है आकाश, अब तुम्हारा नाम चेंज करके, तुम्हारा नाम चेंज करके आशा कर दिया जाए, तो क्या तुम नाम चेंज करने से तुम्हारा जो प्रकृति है वो बदल जाएगा? ऐसा नहीं है। तो वही पूछ रहा है कि हवा का जब नाम चेंज करके पवन कहा गया तो वह पुल्लिंग, और जब हवा है तो स्त्रीलिंग, ये कैसे? अतने नाय अजलई तो ई देखा कि पुल्लिंगे के भीतर स्त्रीलिंग और स्त्रीलिंगे के भीतर पुल्लिंग पावल जाए। अरे यही नहीं, यही नहीं, अ- अचरज अचरज तो इस बात पे है कि पुल्लिंग के भीतर स्त्रीलिंग और स्त्रीलिंग के भीतर पुल्लिंग पाया जाता है। कहबे कैसे, क- बताओ कैसे? तो देखा, आँख, आंगुर, नाक, हड्डी, ये सब स्त्रीलिंग हके। देखो देखो कैसे, आँख, अंगुली, नाक, हड्डी, आंगुर मतलब अंगुली, नाक, हड्डी, ये सारे के सारे स्त्रीलिंग हैं, चाहे मर्द कर चाहे चाहे जनी बेटी कर। कहता है चाहे नाक नाक, आँख, कान, उंगली, हड्डी, आँख, ये सारे के सारे स्त्रीलिंग हैं, चाहे वह स्त्री के हो या पुरुष के हो, सबके सब अ, स्त्रीलिंग हैं। दांत, पेट, पैर, हाथ, ये सारे के सारे पुल्लिंग हैं, चाहे वह स्त्री के हो या फिर पुरुष के। तो बताइए, पुरुष के अंदर स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग के अंदर पुरुष, माने के मर्द तो है के पुल्लिंग, मकिन ओकर शरीर का जो अंग है वो स्त्रीलिंग। तैसने जनी बेटी जो है, मतलब जो औरत वगैरह है, जनी बेटी लड़की, वो स्त्रीलिंग है, लेकिन उसके गाते का अंग, गाते के मतलब समझते होंगे आप, इस शरीर, उसके शरीर का अंग जो है, शरीर के अंग सब जो है वह पुल्लिंग। बाहरी लिंग आकार एकर व्यवस्था, तो वो कहता है बाहरी लिंग और इसका व्यवस्था समझ में नहीं आता है। लिंग स्त्रीलिंग के अंदर के स्त्रीलिंग है, पूरा स्त्री जो है, लड़की बेटी जो है स्त्रीलिंग है, लेकिन उसके अंदर जो अंग है, उसके शरीर के जो अंग है वो सारे के सारे पुल्लिंग। पुल्लिंग के अंदर स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग के अंदर पुल्लिंग, तो ये कैसे? बाहरे लिंग आर एकर व्यवस्था। अब देखो, हम अपन सिफरई में कटी रागाई के कही देला, अ, कहलिए देखा जनाब, तोहो कोनो चीजे के तह में तो जीभे नहीं, आ अथवरिये अ, बेगर बुझले अ, डोका फाड़े लागवे। कहता है हम थोड़ा सा अ, थोड़ा गुस्सा कह के बोला कि देखिए, देखो जनाब, तुम किसी चीज़ का तह में, गहराई में नहीं जाओगे, बस ऊपर ऊपर क्या करोगे, डोका, अपना गला डोका फाड़ने लगोगे, गला फाड़ने लगोगे। बात दरअसल आर आया, बात दरअसल आर आया ऐसन है कि कोनो देशेक भाषा सही देशेक संस्कृति के वाहक कहा है, बा संस्कृति के छाप भाषाएं पावा है। कहता है कि बात दरअसल ऐसा है कि किसी भी देश का जो भाषा होता है, भाषा ही उसके संस्कृति का वाहक होता है और संस्कृति का जो छाप वास- भाषा में ही पाया जाता है। जैसे कि हम खोरठा बोल रहे हैं तो हमारे तरफ का संस्कृति कैसा है यह हमारे भाषा से प्रच- प्रतिबिंबित होता है, भाषा में पाया जाता है उसका छाप। या फिर अगर आप त- तमिलनाडु में जाए, वहाँ तेलुगु बोला जाता है, तो तेलुगु भाषा है, वहाँ की संस्कृति उस भाषा से ही अ, प्रतिबिंबित होती है। तो यह कह रहा है। और भारतीय दर्शन के विशेषता ई है कि जड़, चेतन, चर अचर सभी में प्राण तत्व पावल जाए है। और भारतीय दर्शन जो भारतीय फिलॉसफी है उसका यह प्रॉपर्टी है, उसकी यह विशेषता है कि जड़ हो, चेतन हो, मतलब कोई सजीव हो, निर्जीव हो, चर अचर, चलने वाला नहीं चलने वाला, सब में प्राण तत्व पाया जाता है, ऐसा भारतीय दर्शन के अनुसार कहा जाता है। तो सैयक लागिन हिया धरती के माई, आकाश सड़क के पिता, और बोन पहाड़ के देवी देवता तरी मानल जा है। कहता है इसीलिए यहाँ पर धरती को माता कहा जाता है, आकाश को स्वर्ग का पिता कहा जाता है, जंगल झाड़ पहाड़ को देवी देवता के प्रकार के जैसे ही माना जाता है। एक लागिन हिंदी व्याकरण गुलिन जड़ चेतन सभे में लिंग भेद कर रखल हत। और इसी कारण से हिंदी व्याकरण में जड़ चेतन कोई भी हो, चाहे सजीव हो या निर्जीव हो, जड़ का मतलब निर्जीव, चेतन का मतलब सजीव, वो हो कोई हो, तो इस सब में लिंग भेद करके रखा हुआ है। तखन ऊ कटी मुसैक के आर टेढ़ा मुँह कर के तड़तड़ेले कह उठलक, बेस बेस तो सैयक लागिन तोहिन पहाड़ पर्वत आर पाखन के पूजा में अपन माथा ठहरले चला है। तो वो थोड़ा मुसक के मेरे तरफ टेढ़ा मुँह करके तड़तड़ाते हुए बोलता है, अच्छा अच्छा, इसीलिए जो है तुम लोग पहाड़ पर्वत और पत्थर का, पत्थर में अपना माथा क्या करते हो, ठेकले चलते हो। मकिन जियत हाड़ मांस के जीव के पूछबे तक नहीं, लेकिन जो जिया जिंदा है, जो हड्डी मांस का बना हुआ शरीर है, जो जीव है, उसको तुम पूछते तक नहीं हो। बेचारा इन गिरिडीह जिला, ये याद रखिएगा कि कहाँ का जिक्र हुआ है इस निबंध में, जिसमें कि लिंग भेद के ऊपर बखेड़ा किया गया है, तो इसमें गिरिडीह का जिला का क्या हुआ है, जिक्र हुआ है। तो देखिए बेचारा गिरिडीह जिला को चौकरा बृहनल्ला, बृहनल्ला आप महाभारत देखे होंगे तो अर्जुन बृहनल्ला बनी है, एक बृहनल्ला का होता है वो ट्रांसजेंडर लोग, ठीक है, आप समझ रहे होंगे, ठीक है। बेचारा गिरिडीह जिला के वो चौकरा, आप कह सकते हैं उसको हिजड़ा कह सकते हैं, ठीक है। तो चौकरा गुलिन वोटर लिस्ट अपन नाम चघावे खातिर छेछियाते रहला, मकर मकिन वोटर लिस्ट अपन नाम चघवे तो दूर आ, आ दूर आदमी तक मान ले नाय तैयार है तहिन। कहता है कि बेचारा लोग जो है गिरिडीह जिला का जो बृहनला है, जो चौकरा जिसे कहते हैं, हिजड़ा है, वो लोग वोटर लिस्ट में अपना नाम चढ़ाने के लिए छिचियाते रहा, मतलब कि गिड़गिड़ाते रहा, लेकिन तुम लोग वोटर लिस्ट में नाम चढ़ाना तो दूर, उसे आदमी तक मानने को तैयार नहीं हो। आखिर ओखिन के वोट दिए के अधिकार की रंग मिलता वोटर लिस्ट ओखिने के लिंगिक व्यवस्था जेने के। कहता है आखिर उन लोगों को वोट देने का अधिकार कैसे मिलेगा, वोटर लिस्ट में उस उन लोगों के लिंग का व्यवस्था जो नहीं है, बस स्त्रीलिंग और पुल्लिंग और तीसरा लिंग कहाँ है। उतने न तोहनिक राष्ट्रीय भाषा हिंदियों में नखे ओखनिक लिंगिक व्यवस्था। और हाँ, इतना ही नहीं, तुम लोगों का जो राष्ट्रभाषा हिंदी है उसमें भी उन लोगों के लिए कोई लिंग का व्यवस्था नहीं है। हम फुसफुसाई के कहलई, अरे त एकर से की भेलै, हम हम यानी कि bn ohdar जी फुसफुसा के कहते हैं, अरे तो इसमें क्या हुआ, सैयक लागिन त हिंदी के राष्ट्रभाषा गद्दी बैठल रहलूँ, ओकरा व्यवहार क्षेत्र कहाँ रहे देला है। चार चार जेंडर वाला अंग्रेजी हमिन के प्रिय है। हम सोचा हो यदि घर सुमारी अंग्रेजी भाकाय कर करल गेल रहतई तो बेचा बेचाराइन चौकरा सबके नाम जरूर चैग जितलइन वोटर लिस्टे। कहता है कि जो हिंदी भाषा है उसने भी जो है इसके लिंग का व्यवस्था नहीं किया, इन लोगों का जो है कौन से क्षेत्र को दिया है, वहाँ का व्यवहार किस तरफ से होगा, इसके बारे में हिंदी भाषा में कोई बात नहीं किया है। अरे अंग्रेजी जिसको जो कि हमें बहुत प्यारा है, ठीक है, यहाँ पर व्यंग्य तरह से है। अंग्रेजी में जैसे कि हम लोगों के हिंदी में स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, अंग्रेजी में लोगों को चार चार जेंडर में बांटा गया है। हम सोचते हैं कि अगर अंग्रेजी भाषा हम लोगों के बीच रहता तो चार चार जेंडर है, बहुत मतलब तो हो सकता है कि इन लोगों को वहाँ पर स्थान मिल जाता, इन लोगों के लिंग को स्थान मिल जाता, क्योंकि वहाँ पर मानव सब को चार जेंडरों में बांटा गया इंग्लिश में, तो हो सकता है कि चौकरा सबके नाम जरूर वोटर लिस्ट में चढ़ जाता। लेकिन मकिन यह अंग्रेजी भाषा दूध कर धोवल न है। लेकिन यह जो अंग्रेजी भाषा है, भाषा मतलब भाषा, लैंग्वेज, यह जो अंग्रेजी भाषा है यह कोई दूध का धोया हुआ नहीं है। यहाँ गोटेक मनुख जात के खिदरी खिदरी बांट के राख देला है। कहता है यहाँ पर जो पूरे मनुष्य जात है उसको अलग अलग छोटे छोटे टुकड़ों में बांट कर रख दिया गया है। भला देखा तो चरचर गो लिंग, अरे भला देखो तो चार चार लिंग, मतलब एक ही मानव जाति और इसके चार चार लिंग, ये कोई बात भेलक। हम कहलई ऐसे हमनी प्राचीन भाषा संस्कृते तो वो बृहन्नला गुलैन के चर्चा है, है हुई, फिर तो है कैसे कहबे कि, कहता है हम जो है हम कहें कि हमारे जो प्राचीन भाषा है संस्कृत, उसमें तो बृहन्नला यानी कि छक जो हिजड़ा लोग या फिर तीसरे उन लोगों का चर्चा भी हुआ है, तुम कैसे फिर कहते हो। उ तड़तड़ेले कहे उठलक निके रहत उ पाणिनि पतंजलि ऋषि गुलैन जखिन कम से कम बृहन्नला के सूद तो लेलथिन। और वो जो है तड़तड़ाते हुए बोल उठा कि बहुत अच्छा था वो पाणिनि और पतंजलि ऋषि ऋषि जो कि कम से कम बृहन्नला का सूद तो लिया, मतलब हिजड़ा लोगों का सूद तो लिया, मकिन ओइखनो कम प्रतिक्रियावादी नहीं रहते, लेकिन वह लोग भी कम प्रतिक्रियावादी नहीं थे। लिंग भेद करे के बहाना है गोटा मानुख जात के खंड खंड कर के बांट खाट के अलग विवाद के भावना खड़ा कर देला। वो लोग भी कम प्रतिक्रियावादी नहीं थे। लिंग भेद करके, लिंग भेद का बहाना करते हुए पूरे मनुष्य जाति को खंड खंड में बांट खाट के अलग कर दिया और विवाद का भावना खड़ा कर दिया। नाट्यशास्त्र के लिखवैया आचार्य भरत तो, अब यहां से देखिए नाट्यशास्त्र के लिखवैया कौन है, आचार्य भरत। पूछ सकता है कौन से नाटक में, तो ये जो लिंग वाला बखेड़ा है, बखेड़ों पर बखेड़ा, लिंग बखेड़ा। नाट्यशास्त्र के लिखवैया आचार्य भरत तो आपन नाटक शास्त्रे ऐसा नियम बनाए देला हला कि जनी बेटी के भरत तो आपन नाटक शास्त्रे ऐसा नियम बनाया अच्छा जनी बेटी बा बेटी छुआ गुलिन के संस्कृत बोले का अधिकार न हल। और सोचो नाट्यशास्त्र के जो लिखवाई लिखने वाले थे आचार्य भरत, वो तो अपने नाटक शास्त्र में ऐसा नियम बना दिया था कि जनी बेटी यानी कि जो बेटी है और लड़की बेटी है उन लोगों को संस्कृत बोलने का भी अधिकार नहीं था।
ओखिन के प्राकृत बोले खातिर विवश कर देल हलते। उन लोगों को प्राकृत भाषा, आप प्राकृत भाषा के बारे में जानते हैं, तो उन लोगों को प्राकृत भाषा बोलने के लिए विवश कर दिए थे। कौन? तो नाट्यशास्त्र के लिख-, लिखने वाले आचार्य भरत। तैयो हिंदी की तुलनाएं संस्कृत कटी बेसी समतावादी भावना बराबरी क भावना पावा है। फिर भी हिंदी की तुलना में संस्कृत जो है थोड़ा बेस ज़्यादा है सम-, समतावादी यानी कि समान नज़र से देखने वाला भावना और बराबरी का भावना उसमें है। वो आगू कहलक, मतलब वो जो है जिससे बात कर रहा था अपने दोस्त से, वो आगे कहता है एकरो ले बेसी समतावादी मानववादी दृष्टि तो हमनी ई के क्षेत्रीय भाषा गुलैने है। कहता है इससे भी ज़्यादा समतावादी मानवतावादी दृष्टि जो है, जो दृष्टि है वो हम लोगों का क्षेत्रीय भाषा में है, जकर में लिंग के लेके कोनो बखेड़ा नहीं, जिसमें कि लिंग को लेकर के कोई बखेड़ा नहीं है, कोई विवाद नहीं है। कहता है हिंदी और संस्कृत से अच्छा तो हमारा क्षेत्रीय भाषा है, जिसमें कि, अ, लिंग को लेकर कोई बखेड़ा नहीं है। प्राणीवाची सब एक लिंग हत, कहता है पूरा प्राणीवाची हो, मतलब कोई भी हो सब एक लिंग। अप्राणीवाची जड़ चेतन सभी के एक तराजू तौलल जाए है। अप्राणीवाची जड़ चेतन हो कोई भी हो, सबको एक तराजू पर तौला जाता है। ये क्षेत्रीय भाषाएं ऐसा नियम कोनो सहजे नाय भेल है। कहता है ये जो क्षेत्रीय भाषा में ऐसा नियम है कोई सहज नहीं है। एकर पीछे एगो बड़का दर्शन काम करो है, इसके पीछे एक बड़का फिलॉसफी, एक बड़ा फिलॉसफी काम करता है। ये जो क्षेत्रीय भाषा में ऐसा नियम है कि को सब, सबको, प्राणी हो, जड़ हो, चेतन हो, सजीव निर्जीव, सबको एक तराजू पर तौला जाता है। इसके पीछे एक बड़ा, अ, फिलॉसफी काम करता है। उसके बाद कहता है भाषा संस्कृति के वाहक लागे। भाषा जो है वह संस्कृति का वाहक होता है। संस्कृति को आगे लेके जाने वाला वाहक कौन है? भाषा है। संस्कृति के छाप भाषाएं देखी पर है। कहता है संस्कृति का छाप भाषा पर देखने को मिलता है। जहाँ के जैसन संस्कृति हतै मैंने एक सामाजिक चाल व्यवहार रीत भांत रंग रिवाज रहतक रहता तकर छाप भाषाएं परबे करते। कहता है संस-, जहाँ का जैसा संस्कृति होगा, यह मतलब कि समाज का किस तरह का चाल व्यवहार है, रीत रंगत, अ, र-, र-, जो रिवाज है, वहाँ का छाप जो है भाषा पर तो पड़ेगा ही। हम, हमनी की संस्कृति ये सब बातें बड़ी बेस है। हम लोगों के संस्कृति में ये सब बात बहुत अच्छी है। वो है, वो इस प्रकार से है, श्रम, समता, सह अस्तित्व, सहयोगात्मकता, यह है हमने सामाजिक दर्शन। कहता है कि हम लोगों की संस्कृति में यह एक बहुत अच्छी बात है कि हमारे संस्कृति में श्रम यानी कि परिश्रम, समता यानी कि सबको समान नज़र से देखना, सह अस्तित्व यानी कि सबका अस्तित्व बराबर स-, समान है, सहयोगात्मकता सहयोग वाला नेचर है, यह है हम, हम लोगों का सामाजिक दर्शन और एकर छाप हमने भाषाएं पावा है और इसका छाप जो है हमको, हम लोगों का क्षेत्रीय भाषा पर पाया जाता है। लिंग भेद एकर एगो पटतई रह के, लिंग भेद इसका एक क्या है, उदाहरण है। जैसे कि गाय चरा है, बरद चरा है, माई खा है, बाप खा है। मतलब यहाँ पर लिंग भेद कोई नहीं है, गाय भी चर रहा है, बैल भी चर रहा है, माई भी खा रही है, बाप भी खा रहा है, लड़का भी जा रहा है, लड़की भी जा रही है। मतलब लड़का जा है, लड़की जा है, बाप खा है, माई खा है, यहाँ पर कोई लिंग भेद नहीं है, ना कोनो स्त्रीलिंग ना कोनो पुल्लिंग, ना कोई स्त्रीलिंग है ना कोई पुल्लिंग, कोई लिंग भेदभाव नहीं, कोई भी लिंग भेदभाव नहीं, सब एक लिंग। राष्ट्रीय एकताक जैर मोवायर क्षेत्रीय भाषा गुलैने बेस तरी ढूंढल जाई पारे। कहता है कि राष्ट्रीय एकता का अगर मूल तत्व, मूल जड़ अगर क्षेत्रीय भाषा में ढूंढा जा सकता है। देखिए जड़ मोयर का मतलब मूल जड़, मूल तत्व यह कह सकते हैं। तो राष्ट्रीय एकता का मूल तत्व क्षेत्रीय भाषा गुलैने बेस तरी ढूंढल जाई पारे। तो कहता है राष्ट्रीय एकता का जो मूल तत्व है, मूल जड़ है, वह क्षेत्रीय भाषा में ढूंढा जा सकता है बहुत अच्छे तरीके से। एक बाटे तोहिन जनता से कहा है जाति संप्रदाय लिंग भेद भुलाई के सब एक जा है, एक है जा। एक बार तो तुम कहते हो जनता से कि जाति संप्रदाय लिंग भेद सबको भुलाकर एक हो जाओ, और दूसरे भाटे टटका अप्राणीवाचक दामोदर नदी के नद यानी कि पुल्लिंग और भेंडा जिसे भैरवी नदी कहते हैं, नदी को स्त्रीलिंग कहतु कहतु मुंह नहीं बथो। कहता है कि एक ओर तो तुम कहते हो जनता को, लोगों को जाति संप्रदाय लिंग भेद भुलाई को भूल भूल करके सब एक हो जाओ, और दूसरी ही तरफ तुम क्या कहते हो, अप्राणीवाचक यानी कि जो अप्राणीवाचक दामोदर नदी है उसको कहते हो तुम पुल्लिंग, और जो भैरवी नदी है उसे तुम स्त्रीलिंग कहते हो। इसमें क्या तुम्हारा मुंह नहीं थकता है बोलने में? अब एगो पटतैर देखा, रजरप्पा मंदिर दामोदर, रजरप्पा दामोदर नदी हेठे पछ हेठे पश्चिमे से पूरब बोह है, आर भेड़ा नदी के पानी तकर ऊपर दक्षिण बाट ले आई के गिरा है। कहता है कि जो एक उदाहरण ऐसा देख लो कि रजरप्पा की ओर जो दामोदर नदी है, हेठे का मतलब नीचे, तो दामोदर नदी नीचे पश्चिम से पूरब की ओर बहती है और भेड़ा नदी का पानी उसके ऊपर दक्षिण से आता हुआ उसके ऊपर गिरता है। तो वो भेड़ा नदी का पानी यानी कि भैरवी नदी का पानी ऊपर की ओर से आता है और नीचे गिरता है, और नीचे जो दामोदर नदी है वह पश्चिम से पूरब की ओर जा रहा है। आप बतावा ऊपरे पानी हेटे नहीं गिरते तो कहाँ जाते? अब आप बताइए कि ऊपर से अगर कोई पानी जा रहा है तो नीचे नहीं गिरेगा तो कहाँ जाएगा? आकाश में जाएगा। मकिन पंडित गुलैन के ढडनच देता देखा। कहता है लेकिन पंडित लोगों का ढडनच यानी कि एक क्या बोलते हैं उसके ढोंग तो देखिए, ढडनच बदमाशी तो देखिए, या फिर जो बोल सकते हैं यह तो देखिए, कहीं दिला कहीं दिला हिया नद आर नदी के दुर्लभ संगम है। क्या कह दिया उन्होंने कि यहाँ पर दामोदर नदी और जो भैरवी नदी है, दामोदर नदी यानी कि नद यानी कि पुल्लिंग और भैरवी नदी यानी कि स्त्रीलिंग। तो कहता है यहाँ पर नद और नदी का दुर्लभ संगम है। कहाँ पर? रजरप्पा के पास। नद पुरुष हेटे हैं और नदी स्त्रीलिंग ऊपर है। कहता है नद यानी कि दामोदर नदी पुरुष नीचे है और नदी जो कि भैरवी नदी है स्त्रीलिंग ऊपर। पुरुष हेटे स्त्री ऊपर है, पुरुष नीचे और स्त्री ऊपर।
विपरीत रतिक बेपटरिया पटतैर, कहता है यह उल्टा पुल्टा जो है बेप मतलब कोई भी इसका सर पैर नहीं है, वैसा एक उदाहरण। ऐसन पटतैर भेटाना मुश्किल, ऐसा जो आपने बताया है इस, इस तरह का तो पटतैर मतलब एग्जाम्पल तो भेटाना भी मुश्किल है। मकिन बाहमन सब, बाहमन सब जोदी दामोदरे करघाए करघाए घुरता तो ऐसन विपरीत रतिक पटतैर कते भेटाई पारे। कहता है लेकिन अगर ब्राह्मण सब इस तरह से दामोदर के, अ, किनारे किनारे घूमता तो ऐसा विपरीत इस तरह का जो उल्टा पुल्टा उदाहरण है उसे बहुत मिलता। लाय जब उपरेक पानी हेटे गिरेकटा दुर्लभ हके त आर कहे की, कहता है देखो अगर ऊपर का पानी नीचे गिरना उसके लिए दुर्लभ है तो और क्या ही कहे। लाखों लाख लोग उल्टी छुरा से मुंडाई लगला। अरे लाखों लाख लोग उल्टा छुरा से क्या करने लगा है, मुंडने लगा है सिर को। आखिर ई कैसे भेलक, आखिर यह कैसे हुआ, लिंग भेद के चलती तो यह कैसे हुआ, लिंग भेद के चलते तो, लिंग भेद के चलते दामोदर के पुरुष और भेड़ा के नारी बनाए देला। लिंग भेद के चलते ही दामोदर को तुमने पुरुष और भैरवी को नारी बना दिए। वाह की कहे कहे, वाह क्या कहना है। उफिन कहलक तोहिन आपन राष्ट्रीय भाषाएं लिंग भेद करे इतना नियम उपनियम बनाए रखले हैं कि कोई लिंगेक भेदाभेद करती मोर खैप जाए तभु परफेक्ट ना हवे पारे। कहता है तुम लोग जो है अपने राष्ट्रीय भाषा में लिंग भेद को इतना, लिंग भेद के लिए इतना नियम उपनियम बना के रखे हुए हो कि अगर कोई लिंग का भेद करने अगर बैठ जाए तो वो मर भी जाए, मर अपना पूरा जिंदगी भी खपा दे, तब भी वो परफेक्ट नहीं हो पाएगा कि कौन स्त्रीलिंग है कौन पुल्लिंग है। उसके ऊपर भी अपवाद, मतलब कि दुख के ऊपर और दुख, ठीक है, अपवाद जैसे कि एक स्त्रीलिंग एक पुल्लिंग, <coughs> कौन स्त्रीलिंग है कौन पुल्लिंग है, ये पूरे ज़िंदगी में वह परफेक्ट नहीं हो पाएगा कि ये अपने भाषा में मतलब राष्ट्रीय भाषा हिंदी में इतना नियम बना के रखे हुए हो, ऊपर से उसके ऊपर एक अपवाद भी लाकर रख देते हो। वो फिर आगू कहलक हमें सोचा हो जितना समय और ऊर्जा लिंग भेद के करे में नाश करल जाए ओकर में आधा ले कम समय कोनो दोसर बोड़ काम राष्ट्रिक हिते बा मानुषिक हिते करल जाए पारे। कहता है हम सोच रहे हैं कि इतना समय और इतना ऊर्जा जो लिंग भेद करने में नाश कर रहे हैं, वेस्ट कर रहे हैं, उससे आधे समय में भी हम कोई दूसरा काम राष्ट्र के हित में, मनुष्य के, मनुष्य के हित में हम कर सकते थे। वो फिर आगू कहलक हर चीज के बोह कठिन से सरल सोझ बाठे होबे करो है। कहता है वो फिर आगे कहता है कि हर चीज़ का जो बहाव है, जो बहाना है, वह कठिन से मतलब हाई से लो में ही जाता है, ऊपर से नीचे ही जाएगा, ठीक है। ये तो सीधा सीधा साधा बात है, ये प्रकृति का आया नियम है, यह प्रकृति का अपना नियम है। मकिन तोही के, तोहिन भाषा के परिनिष्ठित करे उता सुताए भावा भाका के बलि के बकरा बनाए छोड़ल है। लेकिन तुम लोग अपने भाषा को परिनिष्ठ करने के लिए, अपना बात को ऊपर करने के लिए भाषा को बलि का बकरा बना के छोड़ दियो हो, सहजता के कठिन बनाए दिलें, मतलब जो बहुत इजी है उसको हार्ड बना दिए। उल्टी गंगा बहाए दिलें, उल्टा गंगा बहा दिया तुम लोगों ने। कल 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 छल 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 करैत झरना के बांध के पोखर बनाए दिला। कल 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 छल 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 बहती हुई झरना को तुमने बांध करके पोखर बना दिया। ई भावे तोहनी प्रतिक्रियावादी हेकाय, यथास्थितिवादी हेकाय, प्रतिगामी हेकाय। इस, इस कारण से तुम लोग जो है ये जो देखते हुए तुम लोग जो है प्रतिक्रियावादी हो, यथास्थितिवादी हो, प्रतिगामी हो, मतलब कि उल्ट प्रतिगामी उल्टे रास्ता पर चलने वाले को प्रतिगामी कहते हैं, तो प्रतिगामी हो। उ फिन क-, आ, फिन आगू कहलक, देखा गोटे दुनिया सब, अ, बखेड़ाक, अ, बखेड़ाक जैर मुआयर लिंग भेद टाय हके। वह फिर आगे कहने लगा कि देखो पूरे दुनिया का जो बखेड़ा जो विवाद है वह क्या है, अ, उसका जो मूल तत्व कहाँ पर है, लिंगवाद, लिंग भेद में है। यदि लिंग भेद के हटाए दिल जाए तो हमें बूझा हो दुनिया के ढेर कठिनाई कते कते पेच पाँच अपने सराय जीते। मतलब कहता है कि ये जो, म, जिसका ये जो जितना विवाद दुनिया में उठ रहा है ये सारे के सारे विवाद लिंग भेद से हो रहा है। अगर लिंग भेद को हटा दिया जाए तो हमें ऐसा लग रहा है कि दुनिया का बहुत सारा कठिनाई, कितना पेच वगैरह अपना आप क्या होगा, सिराई का मतलब खत्म हो जाएगा। मानुष विकासिक पथे सरसरौआ भागे लगता, मनुष्य जो है विकास के रास्ते पर सरपट भागने लगेगा। हम ओकर मुंह टुकुर टुकुर ताकते रह गेला। यह bn ohdar और उनके दोस्त के बीच में एक लिंग विवाद को लेकर वाद विवाद था, उस पर निबंध था। आपको ये कैसा लगा आप जरूर बताइएगा, और इससे रिलेटेड कुछ भी आप दो बार तीन बार सुनिए, एमसीक्यू जरूर आप कर पाएंगे, हम भी करवाएंगे, लेकिन पहले खोरठा निबंध को पूरा खत्म करने दीजिए। सोंध माटी हमने पूरा खत्म कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में जाइए उसको देखिए। इसके बाद हम लोग छायर कहानी संग्रह को, तीन कहानियों को हमने देखा था जो कि पहले के सिलेबस में था, अब पूरे देखना है तो दो दिन या एक दिन में, दो दिन में उसे भी खत्म कर देंगे छायर कहानी संग्रह। फिर आएंगे हम लोग नाटक पर, और नाटक के बाद पोयम्स पर आएंगे, और लास्ट में साहित्य की अन्य विधाएं करके हम लोग मैक्सिमम अपने सिलेबस को जल्दी से जल्दी कवर करने का कोशिश करेंगे। लेकिन आपको यह करना है कि अगर आपको अच्छे से आपको केवल सुनना है, ध्यान से सुनिए, जब एमसीक्यू करवाएंगे वहाँ लगाइए, सब कुछ हो जाएगा, आप बिल्कुल टेंशन ना ले। आप केवल अगर चाहते हैं हमें कुछ थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए और शेयर जरूर कीजिए वीडियो को दोस्तों में, क्योंकि हम लोग केवल खोरठा ही नहीं और भी सारे सब्जेक्ट के बहुत उम्दा क्वालिटी के कंटेंट आपके सामने लेकर आ रहे हैं और लेकर आएंगे भी, क्योंकि हमें अपने कंटेंट पर पूरा भरोसा है। तो आप इसी तरह से पढ़ते रहें। अब हम लोग देखेंगे बैजका बगरा काम कम, यह तीसरा निबंध है इस खोरठा निबंध का, ठीक है। तो इसको हम लोग देखते हैं बैजका बगरा काम कम। इसका मतलब होता है बैजका, बैजना मतलब बोलना, बहुत ज़्यादा बोलना, बैजका बगरा, बगरा का मतलब अधिक और काम कम, तो कहता है बातें अधिक और काम कम। यह तीसरा निबंध है, हम लोग इसको देखते हैं। काय दिन आगू पढ़ल हेलो, मतलब कह, कई दिन पहले हम लोग अखबार पढ़े थे, शायद तोहनियो पढ़ल होबे। कहता है शायद तुम लोग भी पढ़ा हो, तुम लोग भी पढ़े होगे, आर नाय तो सुनले जरूर होबे कि पाड़री कप्पम के एगो बीड़ी मजूर श्री एस ए जयरामन एक लागत 165 घंटा तक बजकते रह गेलक। कहता है कि कई दिन पहले जो है, कुछ दिन पहले है, हम एक अखबार में न्यूज में पढ़े थे, शायद तुम लोग भी पढ़े होगे और अगर नहीं पढ़े होगे तो सुने तो जरूर होगे कि काणरी, पाणरी कप्पम, याद रखिएगा यहाँ से पूछा जाएगा कि कहाँ के, तो पाणरी कप-, कप्पम का एक बीड़ी मजदूर श्री एस ए जयरामन, बीड़ी मजदूर था, यह भी याद रखिएगा। तो श्री S R S A Jayaraman एक लगातार 165 घंटा तक बोलते रहा, 165, यह भी याद रखिएगा, 165 घंटा तक बोलते रहा। उसके बाद 165 घंटा मने, मतलब 165 घंटा का मतलब है 7 दिन और 7 रात तक बोलते रहा। कौन? एस जयरामन, एस ए जयरामन कहाँ के थे? पाड़री कप्पम के, और वो बीड़ी मजदूर थे। कहता है आर इस 7 रात 7 दिन तक जयरामन भाई साइंस, राजनीति, अर्थशास्त्र, सिनेमा आरो आरो अनठहरी विषय गुलाएं बजकैल। कहता है कि ये जो 7 दिन और 7 रात तक जयरामन भाई जो थे वह साइंस पे, राजनीति पे, इकोनॉमिक्स पे, सिनेमा पे और ना जाने कौन कौन से अनठहरी कोई भी किसी भी टॉपिक पर, किसी भी विषय पर बस बोलते जा रहा था, बोलते जा रहा था। 165 घंटों तक 7 दिन 7 रात लगातार बोलते रहा। मैंने के दुनिया कोनो विषय बाँचल नहीं। इसका मतलब ये है कि दुनिया का कोई भी विषय उससे बचा नहीं उन 7 दिन 7 रातों में, 165 घंटों में। तकरो में जयरामन भाई एगो टटका मजूर, कोनो बोड़ो लोक न। देखो जयरामन भाई कौन था? एक मजदूरी, मजदूर था, कोई बड़ा लोग नहीं था। जयरामन भाई एक नाम Guinness book of world record टाए टकाए गेले। कहता है कि जयरामन भाई जो था उसका नाम Guinness book of world record में, अ, क-, छप गया। देखिए आपसे पूछा जाएगा कि जो, अ, जो ये वाला बातें कम बातें अधिक और काम कम वाला जो कहानी है, निबंध है, इसमें जयरामन भाई को Guinness book of world record में कितने देर बोलते रहने के लिए बोल दिया गया था? 165 घंटों तक लगातार 7 दिन 7 रात। लोग के दंग दंग, अ, अ, लाई गेलन। कहता है कि लोग, लोगों का जो है, अ, वहाँ पर देखकर दंग दंग लग गया। ठीक है, उसके बाद देखो मकिन हमें तो सोचा हूँ एकर में कोनो दंग रह गया। लोग जो है यह सुनकर कि लगातार 7 दिन 7 रात तक बोलते रहा, लोग को दंग लग गया। ठीक है, दंग मतलब आश्चर्यचकित। मकिन हमें तो सोचा हूँ एकर में कोनो दंग दंग हावेक बातें न है, लेकिन हम तो सोचते हैं इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं। कि लेकिन बेसी बा बगरा बैज कानाटा हमर देशे के परंपरा। ठीक है, कहता है क्योंकि ज़्यादा बोलना, ज़्यादा बोलते रहना, बड़बड़ाना, बोलना, बकैती करना हमारे देश का परंपरा है। ठीक है, हमने के देश एक सांस्कृतिक अंग है, हम लोगों के देश के संस्कृति का यह एक अंग है, ज़्यादा बोलना, बातें अधिक और काम कम, बस बोलते रहना, बड़बड़ाते रहना। सैले हमनी के देश के लोग कोनो करत बा, कोनो करत बा नाय करत, कोनो करत बा नाय करत, मकिन बजकत जरूर। कहता है इसीलिए हम लोगों के देश का जो लोग है वह कुछ करे या ना करे लेकिन बोलेगा तो जरूर। हमर देशे नेता बजकत, अभिनेता बजकत, धार्मिक गुरु बजकत, खिलाड़ी बजकत, मजूर बजकत, मैंने बजके में केऊ केकरो से कम नहीं। कहता है हम लोगों के देश का अभिनेता बोलता है, नेता बोलता है, धर्मगुरु बोलता है, खिलाड़ी बोलता है, मजदूरी मजदूर बोलता है। मतलब कि बोलने में, मतलब बहुत ज़्यादा बोलने में, बेकार का बोलने में, बस बड़बड़ाने में कोई किसी से कम नहीं है। बात सो सुपट और आया हके की ले ले की बजके में तो कोनो लागे नहीं। बात तो स्पष्ट रूप से यह है कि बोलने में, बड़बड़ाने में, बस बकैती करने में कुछ लगता है क्या? ना कीरी ना कौड़ी, ना हरई ना पिटकुरी आर रंग दग दग। कहता है क्या कुछ लगता है क्या, कोई धन दौलत या कुछ लगता है क्या बोलने में? नहीं। पुरने परिया घरी ले ई बजके परंपरा के हमर देशेक लोग जोगाई ले ले आइल हत। कहता है कि पुराने समय से ही, पुराने समय से ही, पुरने परिया मतलब पुरने परिया घरी, पुराने समय से ही जो है हमारे देश में यह परंपरा हमारे देश के लोग जो है जुगा करके, मतलब उसको सेव करके, सिक्योर करके, स्टोर करके लेते आए हैं। स्वामी विवेकानंद तो एकला जीरो विषये काय काय दिन तक बजकते रहला। कहता है स्वामी विवेकानंद की बात ही छोड़ो, उन्होंने तो अकेले केवल एक जीरो पर कितने दिनों तक बोलते रहे थे स्वामी विवेकानंद। नेहरू मंत्र मंत्रिमंडल घरिक सुरक्षा मंत्री, ठीक है, नेहरू के मंत्रिमंडल का जो गृह मंत्री था कृष्ण मेनन, यह कम बजकवैया नहीं रहते। कहता यह भी जो कृष्ण मेनन था यह भी कम बोलने वाला नहीं था। मकिन एखिन सब के पटकनिया दे दिलेन एगो मजूर श्री जयरामन। लेकिन ये सारे के सारे लोगों को पटकनी मतलब नीचे गिरा दिया कौन? एक मजदूर श्री जयरामन। एकले एक हुबगर बजकवैया हत हमनी के देशे। अकेले एक बहुत, बहुत मतलब बोलने वाला कौन है हम लोगों का देश का? जयरामन जी। आरो कटे कटे पटतैर देल जाय पारे। कहता है और कितना उदाहरण दे। जयरामन भाई के पहले श्रीलंका के श्री कपिल कुमार सिंधे लगाइत लगाइत एक सौ उनसठ घंटा तक बजक के एगो रिकॉर्ड बनौले हलते। कहता है कि श्री जयरामन भाई से पहले श्रीलंका के श्री कपिल कुमार सिंधे, यह नाम याद रखिएगा कि जयरामन भाई से पहले किसने, किसका, किसके नाम से बहुत लगातार बोलने का रिकॉर्ड था, तो यह था श्रीलंका के श्री कपिल कुमार सिंधे। लगायत एक सौ उनसठ घंटा तक बजक के एगो रिकॉर्ड बनौले हलते। कहता है लगातार एक सौ उनसठ, ये एक सौ उनसठ और उन्होंने एक सौ पैंसठ घंटा बोल करके लगातार इनका रिकॉर्ड तोड़ा था। जे रिकॉर्ड के जयरामन भाई तोड़ दिलती, जिस रिकॉर्ड को जयरामन भाई ने लगातार एक सौ पैंसठ घंटा तक बोल करके इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया। हम तो भूजे हैं जो कपिल कुमार सिंधे के जैर मुआयर भारते है तन, और नाय तो की मजाल कोनो दोसर देश लोग हमर देशे के लोग के बजके में केने कान काटे पारता। अरे हम तो समझ रहे हैं कपिल कुमार शिंदे का जो मूल तत्व हो गया है वह भारते होगा, नहीं तो क्या मजाल कि हम लोगों के देश का दूसरे देश का लोग जो है हम लोगों को बोलने में कान काट ले, मतलब पीछे छोड़ दे।
बेसी बजकना टा हमनी रकैत रखते समाइल, मतलब ज़्यादा बोलना, बकैती करना, बड़बड़ाना, ये सब हम लोगों का खून में समाया हुआ है। एकरा कोई रोके नहीं पारे, इसको कोई रोक नहीं सकता है। एक बार इंदिरा गांधी के मगज बेड़ाइल रहन जे चारों चारों चगुर्दे लिख लिखौले रहत, काम अधिक बातें कम। एक बार इंदिरा गांधी का जो दिमाग है वह फिर गया था और वो जो है चारों ओर लिख रही है कि काम अधिक बातें कम, काम अधिक बातें कम। इंदिरा गांधी ने क्या लिखा था? काम अधिक बातें कम, वो लिख रही थी चारों ओर। ई कोनो बात भेलक या कोई बात भला हुआ क्या? सगरो घड़ी काम और काम कि हमनी कोनो डांगर गोरू हकीजे हाड़ रगैत रगड़ रही रही। कहता है ये कोई बात हुआ क्या, सब घड़ी काम काम और काम। हम लोग क्या कोई गोरू बकरी हैं, कोई पशु हैं क्या जो कि दिन भर अपने हड्डी को रगड़े रहे, रगड़ते रहे। ये तो हमनी संस्कृति ऊपर हमला। ये अगर ज़्यादा देखो, हम लोगों का संस्कृति यहाँ पर एक व्यंग है कि हम लोगों का संस्कृति है काम बात, काम कम बातें अधिक, और इंदिरा गांधी ने क्या कहा, काम अधिक बातें कम। तो ये हमारे संस्कृति के ऊपर एक हमला है। ये तो आया संस्कृति सांसद, कहता है ये तो हमारे संस्कृति के ऊपर हमला है। और संस्कृति संकट तो सब ले हमनिक बड़का सांसद हके। कहता है संस्कृति के ऊपर संकट हम लोगों के ऊपर संकट बहुत बड़ा संकट है। अ, की ले हमनी तो संस्कृतिये ले ही, यदि संस्कृतिये नहीं रहतक तो हमनी के लाखे बचब। <coughs> सॉरी, क्योंकि संस्कृति हमनी हमारा जो संस्कृति है, अ, संस्कृति अगर नहीं रहा तो हम लोग क्या, क्या ही बचेंगे। तकर माजा देख इंदिरा गांधी के ऐसन पटकनिया दह दला जे चेते चघैलन चगलैन। कहता है कि इसका मजा तो देखो, इंदिरा गांधी ने कहा काम अधिक बातें कम, तो इसको ऐसा मजा पर ऐसा पटकनिया दिए कि वो फिर उठ भी नहीं पाई। आरो करबे संस्कृति के ऊपर हमला, और करेगी और करी कीजिएगा संस्कृति के ऊपर हमला, काम अधिक बातें कम वाला बात बोलिएगा नहीं। बात तो सुपट लगे, बात तो स्पष्ट है। ई महरंग बेसाय कोनो जिनिस तो फ्री मिले ना, एगो बजकनाय टा तो फ्री पवाए। कहता है बात तो स्पष्ट है कि केवल एक ऐसा ही वस्तु है, कोई ऐसा दुनिया में वस्तु नहीं जो फ्री मिलता है, बस एक बोलना ही तो फ्री है, तो बोलते जाओ। तैयो एकर में रोक टोक, एक बोलना ही फ्री है, इसमें भी आप रोक टोक लगाइएगा, यह तो बेकार बात हो गया। भसक से बजाई पार कर ली। कहता है कि भेलक यदि राजीव गांधी कह दिला गोरखालैंड कर मांग टा बेजाय नहीं। अरे क्या हुआ, क्या ही हुआ कि राजीव गांधी कह दिया, राजीव गांधी ने कह दिया कि गोरखालैंड का मांग कोई बेकार मांग नहीं है। उसने तो बोला, बजकना था, बजक दिया, बोल दिया। ऐसने आरो एक बार ऑपरेशन ब्लू स्टार के पहले राजीव गांधी पंजाब जाके बजकल रहते, भिंडरावाला आतंकवादी नहीं, ये तो बड़का संत। और ऐसा ही एक बार राजीव गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार के पहले कहा था कि पंजाब जाके कहा, बजक दिया, बोल दिया, बड़बड़ा दिया, भकत दिया, ठीक है, बोल दिया कि भिंडरावाला कोई आतंकवादी नहीं है, ये लोग बड़का संत है। त की हतई यदि गोरखालैंडे एगो आर भिंडरावाला बनतक आर की। कहता है क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक गोरखालैंड में एक और भिंडरावाला बनेगा और क्या।
इतने नहीं, हमनी के देशे एगो बेसी बजके क मौसमो आवे है प-, पैंत पाँच बछरे। और यहाँ यही नहीं, हमारे देश में एक ज़्यादा बोलने का एक मौसम आता है प्रत्येक पाँच बछर वर्ष पर, पैंत पाँच बछर, पैंत मतलब प्रत्येक पाँच वर्षों पर। मौसमे जे जितना, ई मौसम में, इस मौसम में जे जितना बज के पारे उतना बड़का आर बेस। कहता है इस मौसम में ये जो पाँच वर्ष पर एक बार मौसम आता है ज़्यादा बोलने पर, तो इस मौसम में जो जितना बोल पारे, बोल पाए वह सबसे ज़्यादा अच्छा। जितना बगरा बज के प-, पारे ततने नाम। कहता है जितना ज़्यादा, जितना अधिक बोल पारो उतना नाम होगा। ठीक है। झूठ लंद फंद जते बज के पारा, जते वादा करे पारा ततना वोट। झूठ लंद फंद जो बोलने पाओ, जितना बोल पाओ, जितना बजक पाओ, जितना बेकैती कर पाओ, जितना वादा कर पाओ झूठे मूठे, उतना तुमको वोट मिलेगा। ई तैर, ई तैर बागरा बज के, के, अ, टटका फायदा हेवन से तो हेबे करइन, आपन संस्कृतियों के जोगाई रखा। कहता है इस प्रकार से, इस प्रकार से बोलने से एक ताज़ा ताज़ा ये फ़ायदा हो जाता है, एक तो फ़ायदा होता ही है और, और तो और अपना संस्कृति को भी बचा के रखा हुआ है बोलने का, जो बोलने का हमारा संस्कृति है। हमर तो बजकैना ई है कि एशियाड खेल रकम बगरा, अ, बगरा खेल गुलाक मध्य बेसी बजके टाव एक रखल जाए। कहता है मेरा तो कहना यह है कि एशियाई खेलों में, एशियाई खेलों में एक बोलने वाला, उसके बीच एक बोलने वाला कोई खेल रख दिया जाए। यदि ऐसन होवे पारे तो निश्चय हमर देश खातिर एगो स्वर्ण पदक गारंटी भई जते। कहता है यदि एक ऐसा हो जाता है कि बोलने का एक कंपटीशन रख दिया जाए तो हमारा देश में एक गोल्ड मेडल तो गारंटी आ जाएगा। एखन तो सभे के छूछे पीटी उषा के मुंह ताकले हत। इस टाइम पर तो सब कोई झूठे मूठे झूठे पीटी उषा का मुंह ताकते रहता है कि की, की करती भला पीटी उषा एक लाए। अ, चै-, अ, चचैर गो स्वर्ण पदक तो भारत के लाइन दे ली। कहता है अकेले पीटी उषा क्या करेगी, चार चार, अ, स्वर्ण पदक तो भारत को लाके दे दिया। बाकी खिलाड़ी, खिलाड़ी तो खाई खाई भूसा भर दिला, बाकी खिलाड़ी तो खा खा के भूसा भर दिया, क्या लाया कुछ नहीं। एखन तो भारतेक लोग कहत धैन बापेक बेटी पीटी उषा जे भारतेक लाज रख देलक। कहता है इस समय तो लोग, भारत के लोग कहते हैं कि धन्य है बा, इस, उस बाप की बेटी, उस, अ, बाप की बेटी पीटी उषा जो कि भारत का लाज रख दी। बेचरंगी उषा गुलैन, उषा गुलैन तो सब दिन भारत एक लाज ढांपले आयल हत। पीटी उषा से, यहाँ पर उषा से पूरे स्त्री वर्ग को, अ, संबोधित किया जा रहा है कि बेचरंगी बेचारी उषा जो लोग जो है वह भारत का लाज को ढकने के लिए आ, ढकते आ रहा है। चाहे मर्द ओखी के ओखिन के कतनो पोड़ावथिन जरावथिन, चाहे मर्द लोग जो है उन लोगों को कितना भी जलाए कितना भी मारे, भारत एक मर्द, म-, मर्दों के दोष, अ, देना ठीक नहीं कि लेकि भारत एक मर्द तो जनी बेटी की देवी मानत। देखो भारत का, अ, जो जेंट्स है, पुरुष है, उसको भी देश देना उतना, दोष देना उतना सही नहीं है, क्योंकि भारत का जो, अ, पुरुष है वह जनी बेटी को देवी मानता है। दुर्गा, काली, सरस्वती, लक्ष्मी आर ना जाने कते कते देवी पूजा करत आर पैत बछर करोड़ों रुपया पंडाल बनाए के खर्च करत। कहता है दुर्गा, काली, सरस्वती, लक्ष्मी और ना जाने कितना देवी, देवियों का पूजा करता है और प्रत्येक साल करोड़ों रुपया का पंडाल बनाकर खर्च भी करता है। ई कोनो फेचांग तो नहीं, ये कोई ढोंग तो नहीं है। यदि एक दु, एक दुगो बेटी छौआ कुइया डांडी, कुइया डांडी झाँप दई मोरत, स्टोवे पोड़े पोइड़ मोरत, पंखाए फांसी लगाए मोरहत, तो ई में मर्दे के दोष की, मर्दे की करता भला। कहता है कि इस, इसमें अगर कोई बेटी लड़की जो है किसी तरह से स्टोव से मर जाए, पंखा में फांसी ल, ल, लगा करके मर जाता है, तो इसमें मर्द क्या क्या दोष है, मर्द क्या करेगा भला। यह व्यंग है, आप इसको ये मत समझिएगा कि ये यहाँ पर इस तरह से कह रहे हैं, ठीक है। नेता अभिनेता सभी जोर जोर से बज के बैजक हत। कहता है नेता हुआ अभिनेता हुआ सब जोर जोर से बोलता है। दहेज हटाओ नारी को मानवी बना मानो। कहता है सब कोई नेता हो अभिनेता हो सब बोलता है जोर जोर से कि दहेज को हटाओ नारी को मानव मानो, लोग मानो। ई छोड़ के आर की करता भला, ये छोड़ के और करेगा ही क्या। सो, सोझे बचकना तो हमनी के देश से परंपरा, सही ले बच गई। कहता है सीधे बोलना तो हम लोगों के देश का परंपरा है, इसीलिए बोल रहा है, ठीक है। हाँ तो देखा हमहू बचकते बचकते कहाँ ले कहाँ पहुँच गेला। अच्छा हाँ तो देखो ये ओहदार जी बोल रहे हैं कि देखो हम भी बोलते बोलते कहाँ पहुँच गए, की करब, हमहू तो भारत के लोग, क्या करेंगे, हम ही तो, हम भी तो भारत के ही लोग हैं। तो हम बजाय के हेलो कि आबरी हमिन के कोशिश करे के चाहिए कि एशियाई खेलों खेले बेसी बचकना कंपटीशन शामिल कर ले कर लेल जाए। कहता है कि यही हम कह रहे थे कि इस बार जो है इस कोशिश करना चाहिए कि एशियाई खेलों में ज़्यादा बोलने वाला एक कंपटीशन को शामिल कर लिया जाए कि लेकि भारतीय खिलाड़ी बाकी खिलाड़ी गुलैन तो भारतीय नाम बूचा कर देला, क्योंकि भारत का जो और बचे हुए खिलाड़ी है, पीटी उषा को छोड़ करके बात कर रहा है कि भारत का नाम तो छोटा कर दिया, कि जाने पीटी उषा अबरी बेर स्वर्ण पदक लाने पारे कि नहीं, क्या पता पीटी उषा इस बार स्वर्ण पदक ला पाए कि नहीं। कम से कम एक ठो स्वर्ण पदक तो गारंटी रहता, कम से कम एक स्वर्ण पदक तो गारंटी, गारंटी से मिलेगा अगर यहाँ पर ज़्यादा बोलने वाला एक कंपटीशन को क्या करे एशियाई खेलों में शामिल कर दिया जाए। बेस तो तोहनी कोशिश करबे, बेस अच्छा है तो तुम लोग भी कोशिश करोगे, इतने बज के के जाओ, यही इतना ही बोल करके हम जा रहे हैं। तो हम लोगों ने तीन खोरठा निबंध को अच्छे से देखा, अच्छे से सुना। अगर आप लोग इसको ध्यान से सुनते हैं, इसको अच्छे से समझते हैं, तो इसके एमसीक्यू आप आसानी से लगा पाएंगे। इसके एमसीक्यू हम लोग खोरठा निबंध जब पूरा कवर कर लेंगे, कल और परसों तक में हम लोग खोरठा निबंध को पूरा कवर कर लेंगे, और उसके बाद फिर उसके बाद ऐसे करके हम जल्दी जल्दी खोरठा का जो है कोर्स को कंप्लीट करने का कोशिश करेंगे। लेकिन हाँ, 100% सिलेबस को कवर करेंगे, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। आप अपना कर्तव्य निभाइए, आप वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा चैनल पर जोड़िए, क्योंकि केवल खोरठा ही नहीं सारे सब्जेक्ट के कंटेंट में जो क्वालिटी यहाँ पर हम देंगे वो आप पेड में भी नहीं पाएंगे। यह हमारी गारंटी है, यह हमारा दावा है, क्योंकि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छे से अच्छे कंटेंट लाने के लिए हम तत्पर हैं। आप अपने तैयारी में लगे रहें, आप भी अपना कर्तव्य को निभाइए।
तो आप अपने कर्तव्य को मैं आशा करता हूं कि आप ज़रूर निभाइएगा। आपको अगर कहानी, ये, ये जो, ये जो निबंध है, तीनों निबंध अच्छा लगा है, अगर आपको समझ में आया है तो चैनल पर कमेंट जरूर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती है, ताकि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने के लिए हम तत्पर रहें। आपके लिए ऐसे ही सारे कंटेंट, क्वालिटी कंटेंट, सबसे बड़ा बात है क्वालिटी कंटेंट, हमारे कंटेंट में दम है, इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि हमें सपोर्ट करें। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे तो हम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे। आपके लिए 70 दिनों का, अगर आप JSSC cgl का, JSSC JE या फिर झारखंड उत्पाद सिपाही का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हम 70 दिनों का महाअभियान भी चला रहे हैं, जिसको अगर आप ज्वाइन करते हैं, जिसको फॉलो करते हैं, तो आपका तैयारी में वो पेस मिलेगा, वो आपकी तैयारी में एक तीक्ष्णता होगी जो किसी और में नहीं है, जो यहाँ पर नहीं जुड़े हुए हैं। और अगर आप इस रूटीन को, इस शेड्यूल को फॉलो करते हैं और डेली बेसिस पर जो टॉपिक्स आते हैं उसको कर रहे हैं, तो आप एक सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, एक सही मार्गदर्शन में हैं, आपको प्रॉपर गाइडेंस मिल रहा है। कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कौन से बुक से पढ़ना है, क्या पढ़ें, क्या पेड कोचिंग ले, तो कुछ नहीं, बस आप हमारे साथ जुड़े रहें, कोई पेड नहीं बस। लेकिन हाँ, ये कहते हैं ना कि पेड का कोई, फ्री का कोई वैल्यू नहीं है। आप पेड को देखते हैं, लेकिन पेड से अच्छा जहाँ पर कंटेंट मिल रहा है वहाँ पर आप एक वीडियो को शेयर नहीं कर सकते हैं, आप सब्सक्राइब करके लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ जोड़ नहीं सकते हैं, बस ये नहीं कर सकते। तो चलिए, इतना हम आप समझदार हैं और क्या ही कहें। तो अब हम मिलेंगे अगले क्लास में, खोरठा के अगले क्लास में, इस जिसमें कि पार्ट 2 में हम लोग 3 कहानी को देखेंगे और 3 या 4 जो भी हो जाए उस, उस तरह से हम लोग आपके लिए काम करेंगे। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत, आप अपनी तैयारी में लगे रहें।